मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। भविष्यवाणी में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को आसानी से दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यवाणी की पंचांग के साथ में। तो दिन है बुधवार का, तारीख है 3 जुलाई 2024, आषाढ़ कृष्ण द्वादशी पर चंद्रमा वृष राशि और रोहिणी नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 9, शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ दिशा रहेगी दक्षिण, राहु काल रहेगा दोपहर को बारह बजकर पच्चीस मिनट से लेकर के दोपहर को दो बजकर दस मिनट तक दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा। शाम को छह बजकर एक मिनट से लेकर के रात को आठ बजकर चौबीस मिनट तक। विशेष क्या है, आषाढ़ बुध प्रदोष है और इसी दिन रोहिणी पर्व मनाया जाएगा। देवाधिदेव का महादेव का विशेष दिन है और ऐसे में आपको विशेष उपाय में बताएंगे कैसे महादेव की कृपा से सामाजिक सम्मान की प्राप्ति होगी। उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यवाणी के राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरिस के साथ में। मेष राशि वालों, दफ्तर में सहकर्मियों से तालमेल बढ़ेगा, अनेक स्रोतों से लाभ होगा, सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी, दाम्पत्य में मनमुटाव रह सकता है, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि सूखा धनिया के दाने गैस पर रखकर जला दें। शुभ अंक 9 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। धर्म कर्म में रुचि लेंगे, परिजनों के साथ में समय बिताएंगे, नई कारोबारी योजना बनाएंगे, सेहत अच्छी रहेगी, दफ्तर में अधिकारी मदद करेंगे। उपाय क्या करें कि इलायची दाना खाएं। शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। तीसरी राशि मिथुन यानी जमनाई की बात करेंगे। नौकरी में तरक्की के योग हैं, कारोबारी लाभ होगा, शिक्षा के क्षेत्र में सुधार आएगा, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेगा, कार्यक्षेत्र में भाई बहन सहयोग देंगे। उपाय ये करेंगे चीनी मिट्टी के बर्तनों में खाना खाएं। शुभ अंक 3 रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। आर्थिक लाभ में वृद्धि होगी, उधार दिया हुआ धन प्राप्त होगा, नए व्यापार शुरू होने के योग हैं, मित्रों से सहयोग मिलेगा, सेहत अच्छी रहेगी। उपाय ये करें कि तुलसी के पौधे पर अगरबत्ती जलाएं। शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफ़ेद। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। समय उतार चढ़ाव भरा रहेगा, गुस्से पर काबू रखें, बेरोजगारों को रोजगार प्राप्ति के योग हैं, विरोधियों से सावधान रहें, समाज में रुतबा बढ़ेगा। उपाय ये करें कि उत्तरमुखी होकर के पूजा पाठ करें। शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। छठी राशि कन्या यानी वर्गो की बात करेंगे। खास काम समय से पूरे होंगे, कामकाज में मन लगेगा, कार्यक्षेत्र में तरक्की मिलेगी। वकील इस राशि के जो हैं वो सफल रहेंगे, जीवन साथी के साथ में समय बिता पाएंगे। उपाय ये करें कि घर की उत्तर दिशा में तुलसी का पौधा रखें। शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। लोग कामकाज से प्रभावित होंगे, कारोबारी समस्याएं हल होंगी, बाहर के खान पान से बचें, शेयर बाजार में निवेश से बचें, घरेलू संबंध सुधरेंगे। उपाय ये करें कि 5 रुपये का सिक्का जेब में रखें। शुभ अंक 6 रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी।
आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। समय कुछ तनावपूर्ण रहेगा, हर फैसला समझदारी से लें, आर्थिक स्थिति ठीक बनी रहेगी, कारोबारी लाभ कुछ कम होने के योग हैं, मित्रों के साथ में आप घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करें कि मीठे पान का सेवन करें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। बड़े कारोबारी सौदे होने के योग हैं, नौकरी में प्रस्ताव मिलेगा, आर्थिक पक्ष सुधरेगा, नया वाहन खरीदने के योग हैं, बिगड़ी हुई सेहत में सुधार आएगा। उपाय ये करें कि किसी गरीब को कांच का बर्तन भेंट करें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। उधार की लेन देन से दूर रहें, आर्थिक पक्ष ठीक रहेगा, सेहत में उतार चढ़ाव रह सकता है, दोस्तों से अनबन के योग हैं, कारोबार में लाभ के योग हैं। उपाय ये करें कि किसी धर्म स्थल में पालक दान करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। धन लाभ के योग हैं, दफ्तर में कार्यों की तारीफ होगी, कार्यक्षेत्र में बाधाएं आएंगी, संतान से बड़ी खुशखबरी मिलेगी, रुका हुआ काम पूरा होगा। उपाय ये करें कि हरे शेड के कपड़े पहने, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। दफ्तर में कामकाज का बोझ बढ़ेगा, कारोबार में सकारात्मक बदलाव होंगे, धन लाभ के योग हैं, नए काम की योजना बनाएंगे, कारोबारी लाभ होगा। उपाय ये करें कि दैनिक पूजा पाठ में हरे कपड़े का इस्तेमाल करें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। तो दोस्तों समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो सामाजिक सम्मान की प्राप्ति करवाएगा। देखिए खास दिन है, ये दिन है बुद्ध आषाढ़ प्रदोष का। ऐसे में शिवलिंग के पूजन का विधान है, तो क्या करें आप, शिवलिंग का पूजन करें और सामाजिक सम्मान की प्राप्ति के लिए शिवलिंग पर चढ़ी हुई इलायची हरे कपड़े में बांधकर घर की उत्तर दिशा में स्थापित कर दें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जप करें। मंत्र है ओम गंध धारिणे नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, सामाजिक सम्मान की निश्चित प्राप्ति होगी। तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।